Alright, display grid. I know flexbox आने के बाद डिस्प्ले ग्रिड का कोई भी इज्जत नहीं रह गया है, उसे कोई भी यूज़ नहीं कर रहा है, ठीक है। बट ऐसा बहुत जगह है जहाँ पे आपको ग्रिड के बिना आपका काम नहीं बनेगा, ठीक है। तो बेसिकली डिस्प्ले ग्रिड को समझने का वेज बहुत है। एक वे है कि पहले उसका सारा प्रॉपर्टीज़ को आप समझोगे बैठ के, एंड then उसके बाद आप कुछ उसके ऊपर बिल्ड करोगे। बट बेसिकली यहाँ Build and Learn में हम लोग क्या करने वाले हैं कि हम लोग डायरेक्टली एक you know task उठाएंगे और उसको हम लोग बिल्ड करेंगे ग्रिड के हेल्प से। वहाँ पे जहाँ जहाँ हमें जो जो प्रॉपर्टीज़ का रिक्वायरमेंट होगा उसको समझेंगे और फिर बिल्ड करेंगे। उससे क्या होगा कि आपको रियल टाइम पता चलेगा कि हाँ इस प्रोडक्ट का यूज़ यहाँ पे होता है, ठीक है। तो ऑफकोर्स जैसा कि ये एपिसोड है कि हम लोग बिल्ड करते करते कुछ यहाँ पे सीखेंगे, तो वही ध्यान रखते हुए हम लोग यहाँ पे सीखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो पहला बात यह है कि ये हमें एक्चुअली बिल्ड करना है। ये मैंने एक यहाँ पे टास्क आपके लिए बनाया है, ये हमें बिल्ड करना है, ओके। सो अगर मैं आपको हल्का सा आइडिया दूँ ना, तो बेसिकली क्या होता है ग्रिड ना, कि ग्रिड बेसिकली आपका ना सेक्शन होता है, ठीक है। ऐसे ट्वेल्व का सेक्शन बना है, ठीक है। तो हाँ ऐसे लिखा है one two three four all that, मैं आपको सब दिखाऊंगा कोड में, बट ऐसा कुछ सेक्शन होता है और उसके द्वारा हम लोग ग्रिड, ये एक बॉक्स हम लोग बोलते हैं grid, second grid, third grid, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, अगर मैं इस पूरे टास्क को ना इस ग्रिड वे में डिवाइड करूँ तो यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा है, सिर्फ ये ग्रीन वाले पर ध्यान देना, एक मुझे सेक्शन यहाँ दिख रहा है पे, मुझे ये बिल्ड करना है। सेकंड मुझे एक और दिख रहा है सेक्शन यहाँ पे, मुझे ये बनाना है। थर्ड मुझे एक और दिख रहा है यहाँ पे, ये हो गया मेरा ग्रिड। फोर्थ हो गया मेरा ये, फिफ्थ हो गया मेरा ये, और सिक्स्थ हो गया मेरा ये। सॉरी फॉर माई ड्राइंग, <laughs> ठीक है। अब इसमें बोलूँ कि अब बताओ कि कितना रोज़ है और कितना कॉलम है। सो, अगर आपको पता होगा कि बेसिकली रोज़ हम लोग इसको बोलते हैं एक रो, दो रो, तीन रो, और कॉलम इसको बोलते हैं एक कॉलम, दो कॉलम, तीन रो, इतना आपको पता है, ठीक है। सो, इसमें कितना रो है, तो इसमें रो कितना है, एक दो तीन चार, चार रो है, करेक्ट। कॉलम कितना है, तो कॉलम आप देखोगे ना तो एक्चुअली में कॉलम यहाँ पे कितना है, एक मेरा कॉलम ये हो गया और एक ये हो गया, क्योंकि यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, ठीक है। तो बेसिकली एक दो तीन कॉलम है, ठीक है। तो हम लोग ये समझ रहे हो यहाँ पे तीन कॉलम है और चार रो है, इतना हमें जानना है। अब हम कोड करना स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम कोड देखें तो सबसे पहले तो मुझे you know item से मुझे कितना आइटम को डालना है डिव के अंदर, ठीक है। तो पहले मैं यहाँ आता हूँ और यहाँ बनाता हूँ एक पहले पेरेंट डिव और इसके अंदर मेरा जगह आइटम, ठीक है। तो I can do item something as div dot grid item, ठीक है, और हमारा एंटर। और अभी के लिए मुझे दिख रहा है यहाँ पे एक दो एक दो तीन चार पाँच छः item. So let me bring, so let me copy it six time, और इसका भी क्लास है मैं दे देता हूँ ग्रिड कंटेनर।
अब इसके अंदर का जो भी टेक्स्ट है मैं वो पहले डाल देता हूँ, ठीक है। ठीक है, तो अभी अगर देखें यूआई में तो कुछ ऐसा मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। अब मुझे कुछ ऐसा इसको बनाना है। Let's see how we can do that. तो पहले ना मैं थोड़ा सा स्टाइलिंग ऐड करता हूँ, जैसे कि बैकग्राउंड आपका ब्लू कलर है और ये सारा आपका ग्रीन कलर का है, ठीक है। तो पहले वो मैं ऐड करता हूँ जल्दी से। सो उसका स्टाइल का नया फाइल नहीं बना करना, मैं इसी में लिख रहा हूँ, but of course you can make a new file as well. Alright, so basically मैंने बॉडी का कलर कुछ ऐसा दिया है और ग्रिड आइटम का कलर को मैंने बेसिकली दिया है ऑरेंज, ठीक है। और एक बॉर्डर दिया है ब्लैक कलर का। एंड ऑल्सो मैं ये कलर पिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ही बेकार दिख रहा है, ठीक है। सो इसलिए मैंने इसको पिक किया ताकि आपके आइज़ को भी थोड़ा सा आराम मिले, ओके। बट चीज़ वही है, सिर्फ कलर चेंज है। नाउ पहला काम ये ना कि मुझे पेरेंट में यहाँ पे मुझे पहले लिखना होगा ग्रिड, डिस्प्ले ग्रिड, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आता हूँ एंड मैं ऐसे करता हूँ, सबसे पहला काम यही है डिस्प्ले ग्रिड कर दिया। जैसे मैंने यहाँ पे ग्रिड किया, कोई भी आपको चेंज दिखा नहीं, क्योंकि कोई भी चेंज नहीं होता है बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। अब हम थोड़ा थोड़ा इसका ग्रिड का प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करना स्टार्ट करेंगे। पहला काम ये कि मुझे ना आ, क्या करना है, सो बेसिकली मेरा पहला काम ये रहेगा ना कि मैं पहले ना अपने ग्रिड को ना रो और कॉलम में डिवाइड करूँ। और जैसा कि हमने यहाँ पे देखा था कि मेरा आ, क्या है, मेरा यहाँ पे तीन कॉलम बन रहा है और चार रो बन रहा है, तो पहले हम लोग उसको बनाते हैं। सो उसके ना एक आता है property here, okay, grid template column, यानी आपको कितना कॉलम चाहिए। तो मुझे बेसिकली चाहिए यहाँ पे कितना कॉलम, तीन कॉलम चाहिए, ठीक है, एक दो तीन। सो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैंने one F R one F R one F R one F R ऐसे लिख दिया, ठीक है। तो अब देखो मेरा छः आइटम, छः आइटम था, छः आइटम मेरा तीन तीन के कॉलम में डिवाइड हो गया। तो पहला वाला जो था वो तीनों कॉलम आपका ले लिया, यानी यानी छः में से तीन मेरा पहला ले लिया और उसके बाद आ गया तीन नीचे आ गया, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ। बट सपोज अगर आपको छः भाग में करना है तो मैं यहाँ पे ऐसे one F R one F R one F R करूँगा तो क्या होगा कि मैं छः आ जाएगा एक ही लाइन में। बस इसका काम है कि आपको बेसिकली कॉलम्स को डिवाइड करना है। But instead of writing like this, एक और वे है, आप रिपीट कीवर्ड का यूज़ करते हो। ये क्या होता है, एक रिपीट नाम का होता है कीवर्ड। यहाँ पे आप दोगे कि आपको कितना फ्रैक्शन में डालना है, सॉरी पहला होता है आपको कितना एलिमेंट चाहिए, ठीक है। तो पहले मुझे तीन एलिमेंट चाहिए वन फ्रैक्शन का, और मैंने सेव कर दिया। देखो तो तीन एलिमेंट एक फ्रैक्शन का मुझे एक रो में आ गया, फिर तीन एलिमेंट आ, मुझे सेकंड रो में आ गया, इतना ही है, ओके। बट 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 मुझे ये बिल्ड नहीं करना है, मुझे क्या बिल्ड करना है, मुझे पहला वाले में ना पूरा चाहिए, ओके, सिर्फ पहला वाले में। उसके लिए हम क्या करेंगे, तो इसके लिए ना एक और प्रॉपर्टी आता है, ठीक है। तो वो देखने से पहले आपको मैं पहले दिखाता हूँ कि grid दिखता कैसा है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे आऊँ और यहाँ मैं grid पे ऐसे हिट कर दूँ तो देखो यहाँ मुझे ना grid दिख रहा है। देखो तो ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये माइनस वन हो गया। सो सो बेसिकली कुछ नंबर्स यहाँ पे अटैच हो जाते हैं, ठीक है। तो बेसिकली मुझे क्या चाहिए कि मुझे वन से लेके, ठीक है, और एंड तक, यहाँ तक मुझे एक एलिमेंट चाहिए केवल, ठीक है। तो यहाँ पे आप आओगे, एक बेसिकली साइट है CSS ट्रिक्स नाम का, यहाँ पे आपको बता रहा है कि एक प्रॉपर्टी है grid कॉलम स्टार्ट और grid कॉलम एंड, यानी कहाँ से आपको स्टार्ट करना है और कहाँ पे आपको एंड करना है, आपको बता सकते हो। जैसे आप देखो यहाँ पे इसने क्या किया, यहाँ पे one two three four five six है ऐसे, यहाँ पे इसने यहाँ स्टार्ट किया पहला वाला से और फोर्थ में आके स्टॉप कर दिया। तो ऐसा ही कुछ मुझे यहाँ पे भी दिख रहा है केस कि ये हेडर का मैं यहाँ पे स्टार्ट करूँगा वन से and I think I can go till minus one, ठीक है। तो क्यों ना हम इसको ट्राई करें, बट इसको सिर्फ और सिर्फ बिल्ड करना है हेडर में। Okay, so I make one more class here. मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ मैं हेडर दूंगा ऐसे, और अब मैं इस हेडर को पॉइंट करने वाला हूँ। देखो grid कॉलम स्टार्ट वन से और grid column end minus one तक, और सेव करता हूँ। देखो जैसे ही मैंने ये किया, ये पूरा का पूरा हेडर ले लिया, ठीक है, कुछ नहीं किया मैंने। और थोड़ा, और मैं, मैं तो पहले इसमें हाइट ऐड करता हूँ, बहुत ही बेकार दिख रहा है, तो मैं हाइट ऐड करूँ कितना, सौ पिक्सल, now it's kind of visible, ठीक है। तो ये पूरा ले लिया यहाँ तक। अब इसका एक शॉर्ट हैंड भी आता है। और शॉर्ट हैंड क्या बोल रहा है कि बेसिकली आपको grid कॉलम यूज़ करना है और आप उसी के अंदर grid कॉलम स्टार्ट और grid कॉलम एंड का वो कॉम्बो होता है। So instead of writing this I can write grid column, okay, और one slash minus one. Let me comment this, still I hope same आना चाहिए। देखो सेम आ रहा है, ठीक है। इसका एक और वे है, एक और वे है कि इसको मैं मिटा कैसे स्पैन लिखूंगा, स्पैन कहाँ तक, फोर तक चाहिए मुझे, ऐसे कर दिया तो फोर तक आ गया। देखो यहाँ पे पूरा, I guess not four, three तक चाहिए मुझे, तो थ्री में देखो आ गया मेरे यहाँ तक, ठीक है। तो काफ़ी सारा वेज है इसको लिखने का, बट आप ये समझ लो कि you should use this one, ये ज़्यादा सही लग रहा है। बेसिकली पहला वाला आपका है grid कॉलम रो, सेकंड है grid column end, that sorry पहला वाला आपका grid कॉलम स्टार्ट, सेकंड आपका grid column end, that's it. तो मेरा पहला वाला बन चुका है। अगर मैं अपने इसमें आऊँ, ये मेरा बन चुका है। सेकंड क्या है, साइड बार, मुझे इसको बिल्ड करना है। देखते हैं ये कैसे बिल्ड होगा। सेम चीज़ है, देखो हम लोगों ने जैसे इसको हॉरिजॉन्टली स्केल किया, राइट, एक स्पैन से लेकर थर्ड स्पैन तक, वैसे ही हम इसको वर्टिकली भी स्केल करना है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा तो ये देखो वर्टिकल स्केल करना है, ठीक है। यानी आ, दो एलिमेंट का बेसिकली स्पेस लेगा, दो grid का स्पेस लेगा बेसिकली, ठीक है। तो जिस प्रकार हम लोगों ने यहाँ पे grid कॉलम यूज़ किया, वैसे ही हम लोग grid रो यूज़ करेंगे, ठीक है। उसके क्या करेंगे, पहले हम टारगेट करते हैं इस साइड बार को। साइड बार कहाँ है, बनाया नहीं, let's bring it on side bar.
ठीक है। और अब यहाँ पे आते हैं, यहाँ क्या करेंगे, ग्रिड कॉलम लिखेंगे, grid column, sorry grid row, okay grid row. और यहाँ हम क्या करेंगे, हम करेंगे स्पैन ऑफ टू और सेव। सो आया तो नहीं, ओके क्यों नहीं आया? क्योंकि ना हम लोगों ने इसका हाइट यहाँ पे फिक्स किया हुआ है ग्रिड आइटम का सौ पिक्सल, ठीक है। मुझे इसको फिक्स नहीं करना है क्योंकि इसको स्केल भी होना है, राइट। सो बेटर ये है ना कि आप यहाँ पैडिंग डाल दो, पैडिंग में डाल देता हूँ लेट्स से थर्टी पिक्सल, ठीक है। और अब इस हाइट को कमेंट कर दो, तो अब देखो अंदर का स्पेसिंग भी रहा मेंटेन और मेरा साइड का लेंथ इंक्रीज हो गया है। यहाँ देखो पूरा लिया ये, ठीक है। क्या किया हम लोगों ने, grid row span two, span और इसमें क्या अंतर है ना कि I can do this also, it's not a big deal. अगर मैं आता हूँ यहाँ पे करता हूँ टू स्लैश फोर, सेव कर दिया तो भी ये काम करेगा, ठीक है। बट बहुत बार ये होता है ना कि आपको बस आगे बढ़ जाना है, स्टार्टिंग पॉइंट से दो स्पैन ले लो, मतलब दो ग्रिड ले लो, तो एक ग्रिड दो ग्रिड, ठीक है। So sometimes it becomes easier to write this way, okay. लिखने को आपको जो मन आप वो लिख सकते हो, कूल। इसलिए आपको मैंने यहाँ पे दोनों केस दिखा दिया है, फाइन। उसके बाद क्या है कि हमें ये कंटेंट वन को ना पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक एक्सपैंड करना, ठीक है। बहुत सिंपल है, आपको अब तक पता हो गया होगा क्या यूज़ करेंगे, grid column, simple. I go here और यहाँ पे ना हम डालने वाले हैं, ठीक है, कंटेंट वन लिखा, यहाँ पे जाएगा ग्रिड कॉलम हाउ मच, कहाँ से कहाँ तक हो रहा है मेरे यहाँ पे, लेट्स सी दिस, टू से लेके माइनस वन तक। So I just do here two slash minus one, save it. अब देखो ये मेरा पूरा यहाँ से यहाँ तक ले लिया। इसका एक और वे क्या है, स्पैन टू, सेव कर तो भी ले लिया, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट ये देखो मेरा ऑटोमेटिकली ये वाला एडजस्ट हो ही गया है, सो मेरा ये भी बन चुका है। सबसे लास्ट क्या बच गया है, फुटर। फुटर मुझे अगेन पूरे जाना है यहाँ से लेकर यहाँ तक। So I add first here, यहाँ मैं फुटर डालता हूँ और ये कहीं ना कहीं हेडर टाइप ही है, सो मैं इसी में कॉमा करके यहाँ पे ऐसे और डॉट फुटर ऐड करता हूँ और सेव कर दिया। देखो हमारा रेडी हो गया है। And to see it more you know good, मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे मैं ना गैप ऐड करता हूँ। Let's make gap as ten pixel and let me remove this grid now. अब देखो हमारे ये फाइनल रेडी हो गया जो हमें चाहिए था। कोड देखो कुछ नहीं है, बस तीन चार लाइन का कोड लिखा हुआ है, कुछ ज़्यादा नाटक नहीं किया हमने। जो जो रिक्वायर्ड था सिर्फ वो हमने प्रॉपर्टी पिक किया और हमने इसको बिल्ड कर दिया, ठीक है। इसको थोड़ा सा अच्छे से समझने के लिए आप ये साइट में जाना और यहाँ पे देखें ना पिक्चर वाइज कि अच्छा कॉलम ऐसे करता है, रो ऐसे करता है, ब्ला ब्ला ब्ला, और फिर बिल्ड करना स्टार्ट कर देना।
होप इतना से आपको एटलीस्ट प्रॉपर्टीज़ का पता चला होगा कि हाँ ग्रिड टेम्पलेट कॉलम होता है, ग्रिड टेम्पलेट रोज होता है, उसके बाद आपका ग्रिड कॉलम होता है, ग्रिड रो होता है, ठीक है। तो एंड गैप होता है। बेसिकली पांच छह प्रॉपर्टी आप जान गए होंगे। इतना प्रॉपर्टी एनफ है इसको बिल्ड करने के लिए, ठीक है। तो अब मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ, आपको वो लेआउट बिल्ड करना है इस वीडियो को देखने के बाद। सो टास्क ये है कि आपको ये लेआउट बिल्ड करना है, ठीक है। आप देख लो यहाँ पे हेडर है, साइड है, आर्टिकल है, साइड बार है और फुटर है। जो जो मैंने आपको यहाँ पे बताया है इसी से बनेगा, कुछ ज़्यादा दिमाग आपको नहीं लगाना है, ठीक है। So try this, this is your homework. So yeah guys, with that we have come to the end of the video. I hope आप लोग को वीडियो समझ आया होगा। I know ये थोड़ा शॉर्टर वीडियो है, कीपिंग इन माइंड कि मैं बहुत सारा लॉन्ग फॉर्म कंटेंट बनाता हूँ, ठीक है। And no worry, long long products भी मेरे आएंगे, वो चीज़ मेरा लाइंड अप है, बट मैं चाह रहा हूँ कि मैं छोटे मोटे कॉन्सेप्ट्स और छोटे मोटे नॉलेज जो मुझे है मैं वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँ, इसलिए मैंने ये सीरीज़ को स्टार्ट किया, ठीक है, Build and Learn. सो आप नीचे कमेंट करो कि आपको Build and Learn में नेक्स्ट वीडियो क्या चीज़ का चाहिए, मैं क्या चीज़ बनाऊँ और आपको समझाऊँ। एंड अगर आपको ये सीरीज सही लगा तो प्लीज़ नीचे कमेंट करो कि please build more such videos on this series, and I definitely bring some more good videos. So that, thank you watching guys, see you next time, take care.